अब देखो बच्चों, अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर और ये हमारा टॉपिक है CALCULATION OF EQUILIBRIUM CONSTANT। Okay, तो देखो बच्चों, ये जो टॉपिक है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे कि केपी और केसी से रिलेटेड बहुत सारी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आपको दी जाती हैं, तो इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करें, समझ गए ना। केपी और केसी के कैलकुलेशन के लिए आप क्या-क्या रूल्स रेगुलेशन यूज करें कि एक परफेक्ट रिजल्ट निकल सके। तो आज मैं इसी को यहाँ पर डिस्कस करूँगा। आप बहुत ही इसको अच्छे से समझें, मैं समझता हूँ फिर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स करने में आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखो, इसमें मैं दो रिलेशंस बताऊँगा आपको। एक रिलेशन है, पहला जो ले रहा हूँ यहाँ पे, इसमें क्या है कि पहला है कि गिवन ओनली, ठीक है, amount of, amount of reactant. समझ गए बच्चों कि आपको केवल रिएक्टेंट की अमाउंट्स दी गई है, मोल के बेस पे या फिर मास दिया हुआ है या वॉल्यूम दे रखे हैं। इस तरह से आपको जो भी अमाउंट दी गई है रिएक्टेंट की, उसके बेस पर हमें केपी और केसी कैसे कैलकुलेट करना है। सपोज आपके पास एक इक्वेशन है एन वन ए, ये गैसियस है, ये है एन टू बी, ये भी गैस है, और इक्विलिब्रियम एन थ्री सी ये गैस है, एन फोर डी ये भी गैस है। मैंने यहाँ गैस इसीलिए लिया है कि हम इन सबको इक्विलिब्रियम इक्वेशन में कंसीडर करेंगे। अगर सॉलिड लिक्विड आता है तो उनको हटा देते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम देखें कि सपोज आपको इनिशियल मोल्स दे रखे हैं, ठीक है, किसके इनिशियल मोल्स दे रखे हैं, रिएक्टेंट के। सपोज इसका है ए मोल, इसका बी, ये है जीरो और ये है जीरो। आपको करना क्या है, पहले इक्विलिब्रियम, जैसे आपको इक्विलिब्रियम अटेन है तो इक्विलिब्रियम स्टेट में अगर आपको देखना है तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, A minus N one X, यहाँ लिखेंगे B minus N two X, तो यहाँ लिखेंगे हम एन थ्री एक्स और यहाँ लिखेंगे हम एन फोर एक्स। यहाँ तक बात समझ गए? यहाँ तक तो आप लिख सकते हैं ना इक्वेशन को देख के। N one, N two, N three, N four, ये क्या है बच्चों, इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में होंगे। मतलब आपको एक इक्विलिब्रियम इक्वेशन दे रखा है तो पहले आपको उसे अच्छी तरह से बैलेंस्ड कर लेना है और इस तरह से N one, N two, N three, N four की वैल्यूज को आपको अच्छी तरह से कैलकुलेट कर लेनी। ओके, इस तरह से आपने यहाँ पर लिख दिया कि जब इक्विलिब्रियम स्टेट आई तो ए की इनिशियल अमाउंट में से N one X amount product में चेंज हो गई, ठीक इस तरह से बी से चेंज हो गई। यहाँ पर बता दूँ कि जो एक्स है ये है, ठीक है, अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट।
which reacted, ठीक है बच्चों, कि जो रिएक्टेड हो चुकी है ये वो है। अब आता है कि x कैसे डिसाइड करोगे। तो देखो बच्चों, दो प्रकार से x की वैल्यू या तीन प्रकार से x की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी होगी। इसमें पहला पॉइंट है कि आपको एक डिसोसिएशन अमाउंट बता दी जाएगी, या वो अमाउंट जो कि किसमें कन्वर्ट हो रही है, प्रोडक्ट में, कि इफ, ठीक है, we given dissociated, dissociated और रिएक्टिव मोल्स ऑफ ए, कि आपको डिसोसिएटेड या रिएक्टिव मोल्स ऑफ ए बताए गए हैं, means alpha given with respect to A, कि आपको ए के रिस्पेक्ट में कोई डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ठीक है, ये क्या है बच्चों यहां पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, या हम ये कहें कि मोल्स, ठीक है, of reactant which reacted from one mole of reactant. समझ गए बच्चों कि अल्फा क्या है, degree of dissociation means moles of reactant which reacted from one mole of reactant, की वन मोल में से कितना मोल जो है रिएक्शन कर चुका है रिएक्टेंट का। तो आपको अल्फा ऐसा लिखना है, अल्फा परसेंटेज के फॉर्म में दे रखा होगा, इसको 100 से equal to N one X upon में क्या करना है, ए। समझ गए ना, ए मतलब इनिशियल मोल। तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, alpha percentage into A upon 100 into N one. इससे आपका एक्स आ जाएगा। अल्फा आपको बता दिया जाएगा, इनिशियल मोल आपको बता दिए जाएंगे, एन वन आपको रिएक्शन के उसकी स्टाइकियोमेट्री से देख लेना है और इस तरह से एक्स निकालना है। अब मान लो विद रिस्पेक्ट टू आपको बी, अगर आपको क्या है कि जो अल्फा गिवन है, ठीक है बच्चों, कि alpha given with respect to B, तब आपको क्या करना है, alpha percentage upon 100 equal to N two X upon B, तो x equal to alpha percentage into B upon 100 into क्या कर देना है, एन टू। इससे निकाल लेना है आपको एक्स। तो इस तरह से आपको एक्स निकालना है ए के रिस्पेक्ट में या बी, किसी एक के रिस्पेक्ट में आपको अल्फा बता दिया जाएगा। तो जब आपको अल्फा पता है और स्टाइकियोमेट्री पता है, इनिशियल मोल्स पता है, तो एक्स निकाल लो और फिर एक्स की वैल्यू यहां पर पुटअप कर दो। ठीक है, तो यहां तक बात समझ गए। फिर क्या करना है, आपको एक्टिव मास लिखना है।
समझ गए ना? तो एक्टिव मास में क्या करोगे, यहाँ पर देख रहे हैं आप N1A था प्लस N2B, मैं एक बार दोबारा यहाँ लिख दूं N3C था और यहाँ क्या था N4D। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, A minus N one X upon V, ये हो जाएगा एक्टिव मास। ठीक इसी तरह यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, B N two X upon V। जब आपने x निकाल लिया, वॉल्यूम आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा, इसके लिए क्या लिखेंगे N three X upon V और ये हो जाएगा N four X upon V.
जब आपने x निकाल लिया, वॉल्यूम आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा, इसके लिए क्या लिखेंगे, N three.
इस तरह से सबके आपको क्या कैलकुलेट कर लेना है, एक्टिव मास। इस तरह से आपने देखा ये आ गए आपके पास सबके एक्टिव मास। मींस हम यहाँ ये कहेंगे कि जो A है ये कितना हो गया, A minus N one X upon V, जो B है वो हो जाएगा B minus N two X upon V। यहाँ पर जो C एक्टिव मास है वो हो जाएगा N three X upon V और जो D है वो हो गया N four X upon V। इस तरह से आपने सबके एक्टिव मास निकाल लिए। अगर आपको यहाँ जरूरत पड़ जाती है, ठीक है, मोल्स एट इक्विलिब्रियम स्टेट, कई बार हमें केपी और केसी में भी निकालना होगा कि यहाँ पर आपको लिखा है मोल्स ऑफ, ठीक है, reacting species at equilibrium state, हमें एक्टिव मास नहीं लेना, तो हम सपोज ए है तो हम ऐसा लिखें, उसमें स्क्वायर ब्रैकेट में ना लिखें, तो हम केवल लिखेंगे इसको क्या, हमें वॉल्यूम से डिवाइड नहीं करना। समझ गए बच्चों, आप लिखेंगे A minus N one X. ठीक इसी तरह से जो बी होगा, ठीक है, बी का इक्विलिब्रियम में वो हो जाएगा B minus N two X, ठीक है। ऐसे अगर आप सी के लिए कहें तो ये हो जाएगा एन थ्री एक्स, और अगर आप डी के लिए, डी की बात करें तो ये हो जाएगा डी के लिए क्या, इक्विलिब्रियम स्टेट में जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन है ये डी के लिए हो जाएगा एन फोर एक्स। और हमें समेशन ऐसा लिखा है, समेशन एन, ठीक है, कि टोटल मोल्स कितने हो गए बच्चों, तो आप यहां लिखेंगे A N one X plus B minus N two X, ठीक है, plus N three X plus N four X. ठीक इसी तरह से आपको डेल्टा एन जी लिखना है, ये तो होगा समेशन, ये हो गए, ये क्या है बच्चों, total moles at equilibrium state, ठीक है, कि आपको इक्विलिब्रियम स्टेट में टोटल मोल्स की जरूरत पड़ेगी। ठीक इसी तरह से डेल्टा एन जी लेना है तो आपको डेल्टा एन जी किससे लेना है, Product minus delta N G ये क्या है? रिएक्टेंट। अब यहाँ पर जो एन जी है ना बच्चों, मतलब यहाँ पर जो एन यूज करोगे, ये वो नहीं कि आप इनको एक मोल लिख रहे हैं, मीन्स यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर इनके हैं कि एन थ्री प्लस क्या N four minus N one plus क्या एन टू, ये ऐड करना है, मतलब स्टाइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। यहाँ पर इससे डेल्टा एन जी निकालोगे, जबकि डेल्टा एन के में इक्विलिब्रियम में जो उनके एक्चुअल मोल्स हैं वो रखोगे बस। फिर आपको करना क्या है, केसी कैलकुलेट करना है सपोज। तो जब आप केसी कैलकुलेट करोगे तो यही लिखोगे ना कि सी का एक्टिव मास, ठीक है, आपने यहाँ क्या लिखा, सी हो गया ये एक्टिव मास, उसकी पावर एन थ्री, डी का active mass N four upon में ए का एक्टिव मास एन वन और यहाँ पर एन टू ले लिया। अब सी की जगह क्या रखेंगे आप, एन थ्री एक्स और इसकी पावर क्या लगा देंगे एन फोर। यहाँ पर क्या लिखोगे बच्चों, एन फोर एक्स, इसकी पावर कितनी लगा दी आपने एन फोर। यहाँ पर क्या लिखा आपने A minus N one X और यहाँ पावर क्या हो गई एन वन और B minus N two X की पावर क्या हो गई एन टू। तो यहाँ आ जाएगा आपका के सी। अब आता है के पी, ठीक है। तो के पी अगर मैं इसके बेस पे बताऊं तो आप क्या लिखोगे यहां पर एन सी ऐसा लिखा power N three, N D power N four upon N A power N one, N B power N two into P total upon summation N और इसकी पावर क्या लगा दोगे डेल्टा एन जी। समझ गए ना। कई बार क्या होता है कि आप पार्शियल प्रेशर के बेस पे भी लिख सकते हैं कि पीसी का पावर यहाँ क्या हो जाएगा एन थ्री, पी डी का पावर क्या हो जाएगा बच्चों एन फोर, पी ए का पावर क्या हो जाएगा एन वन, पी बी का पावर क्या हो जाएगा एन टू। सपोज आपको एक इक्वेशन लिखी है एन एच टू, ठीक है, C double O N H four solid और ये चेंज हो रहा है टू एन एच थ्री और प्लस क्या सी ओ टू। समझ गए ना। तो यहां पर अगर हम ये कहें कि इसका प्रेशर है टू पी, तो ये क्या लेंगे पी। तो यहां पर जब हम लिखेंगे इस तरह से ले सकते हैं। तो के पी जब हम लिखेंगे तो हम लिखेंगे टू पी का पावर टू, मतलब यहां पर आप ऐसे लिखोगे ना कि ये हो गया पार्शियल प्रेशर। देखो ये जो है ये हो गया पी अमोनिया, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों पी सी ओ टू। समझ गए ना। तो आपने यहां पर के पी लिखा कि के पी क्या होगा, तो के पी यहां पर इस तरह से भी लिख सकते हैं कि के पी इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों टू पी, या सॉरी पहले हम इस तरह से लिखेंगे कि अमोनिया का प्रेशर तो पी एन एच थ्री का होल ट्वाइस और पी सी ओ टू। तो के पी इक्वल टू आपने लिखा टू पी का square into P, means K P equal to four P cube.
इस तरह से आपने कैलकुलेट कर दिया। तो एक प्रेशर पता हो हमें कि इक्विलिब्रियम स्टेट में कि P इतना है, तो हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं कि P कितना होगा। तो इस तरह का आपको क्वेश्चंस आएँगे, आगे हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर Kp और Kc कैसे कैलकुलेट करें, तो ये रिलेशन, ठीक है, किसके लिए तो दे रखा है आपको Kp calculate करने में। अगर आपको पार्शियल प्रेशर्स दे रखे हैं या पता है तो इससे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। या फिर एक और रिलेशन बनता है बच्चों, जैसे आप इसी में मान लें कि इसका मोल अगर ले लें यहाँ पर कि मोल ये है टू, तो ये क्या है वन, तो हम यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऐसा भी लिख सकते हैं। अगर हमें टोटल प्रेशर पता है और इनके मोल हैं तो P N H three equal to कितना हो जाएगा, देखो टू बाई थ्री और पी टोटल। ऐसे पी सी ओ टू लेंगे तो one by three P total. तो जब आप के पी निकालोगे तो लिखेंगे two by three P total का क्या लगा दोगे स्क्वायर, और one by three P total ये हो गया। तो के पी इक्वल टू हो जाएगा four upon twenty seven P total का पावर क्यू, पी क्यू। इससे भी आप क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर टोटल प्रेशर पता है और हमें दोनों स्पीसीज के मोल्स पता हैं या उनके मोल फ्रैक्शंस आपने निकाल लिए हैं तो के पी ऐसे भी कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ तक आप अच्छी तरह से क्लियर है। यहाँ पर प्रेशर बता दिया गया था कि सी ओ टू का प्रेशर इतना है तो अमोनिया का कितना होगा, तो आप उसे टू पी करके और फिर इस इक्वेशन को यूज कर दो। समझ गए ना कि आपको दे दिया कि अमोनियम कार्बोनेट का इक्विलिब्रियम स्टेट है जिसमें सी ओ टू का पार्शियल प्रेशर इतना मिल रहा है, तो बताएँ केपी क्या होगा। तो तुरंत आप सी ओ टू का पार्शियल प्रेशर जितना है उसका डबल हो जाएगा अमोनिया का, और इस तरह से आप कैलकुलेट कर दें। अगर आपको यही लिखा है कि सी अमोनियम एसीटेट या अमोनियम कार्बामेट के डिकम्पोजिशन में टोटल प्रेशर इतना मिल रहा है तो बताएँ केपी क्या होगा। तो आप एक के मोल अगर टू मान रहे हैं तो एक का वन मोल मान लें, और इस तरह से जितना भी मोल है, अगर इसका आधा है तो इसका एक होगा, इसका एक है तो इसके दो होंगे, मतलब स्टोइकियोमेट्री देख के तब भी आप केपी निकाल सकते हैं। और इस तरह से अगर आपने निकाल लिया तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, समझ गए ना। इस तरह से केपी और केसी की CALCULATION की जाती है। मैं कुछ क्वेश्चंस बताता हूं आपको। देखो कि अगर आपको कोई क्वेश्चन दे रखा है, जैसे पहला क्वेश्चन है कि फाइव मोल, ठीक है, five mole of H I enclosed ten litre flask at equilibrium state, ठीक है, twenty percent of H I converted into H two and I two, कैलकुलेट केसी ठीक है? तो यहाँ पर आप सबसे पहले एक रिएक्शन लिखेंगे two H I equilibrium H two plus क्या? आई टू आपने यहाँ फाइव मोल लिख दिया, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, ठीक है? फिर आपने लिख दिया यहाँ पर क्या? फाइव माइनस टू एक्स तो ये क्या लिख दिया आपने यहाँ पर इसको? एक्स क्या लिख दिया यहाँ पे? एक्स और ये लिख दिया एक्स फिर यहाँ पर आप x की वैल्यू डिसाइड करेंगे तो आपको HI का फाइव मोल दे रखा है तो आप लिखेंगे यहाँ पर x कैसे निकालोगे? तो जितना परसेंटेज दे रखा है वही है हमारा अल्फ़ा। तो alpha percentage upon hundred equal to यहाँ पर आप लिखोगे two x upon five okay alpha आपको दे रखा था कितना? ट्वेंटी ओके यहाँ पर आपने और ये ले लिया तो ट्वेंटी अपॉन में क्या कर दो बच्चों? हंड्रेड ये लिख दिया आपने टू इंटू एक्स वाई क्या हो गया आपके पास? फाइव तो देखो आप कितना आ जाएगा। तो आपने लिखा यहाँ पर twenty into five upon hundred equal to two x. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये हो गया two x equal to one, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा? वन बाई टू। यहाँ तक बात क्लियर है कि अल्फा आपको दे रखा था। यहाँ मैंने फाइव लिखा मोल्स, टू एक्स क्या हो गया इसका? यहाँ स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट था टू एक्स इसके ये हो गए। अब अल्फा आपको दे रखा है, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट डिसोसिएटेड हो रहा है। तो यहाँ पर आपने ये ले लिया और x की वैल्यू सॉल्व की, ये आ गया आपको कितना? वन बाई टू। तो यहाँ पर वन बाई टू रखोगे तो इसका मतलब है वन मोल हट जाएगा ना, तो फाइव मोल्स का ट्वेंटी परसेंट वन मोल। तो इस तरह से x, तो यहाँ पर अब आ जाए कि आपने ये लिखा एच आई और यहाँ पर क्या है एच टू और प्लस क्या आई टू, तो यहाँ लिखा आपने five minus two into one by two, यही लिखा। और यहाँ क्या लिख दिया आपने वन बाई टू और ये क्या हो गया वन बाई टू। समझ गए ना कि यहाँ पर आपको H2 और I2 के वन वन मोल्स बन रहे हैं, तो X2 और इसकी वैल्यूज आ गई। तो यहाँ हो गया फाइव माइनस वन, ठीक है बच्चों, और ये हो गया वन बाई टू और ये क्या हो गया वन बाई टू, तो ये तो हो गया फोर और ये हो गया वन बाई टू और ये क्या हो गया वन बाई टू। ये तो हो गए मोल्स, ठीक है, एट इक्विलिब्रियम स्टेट। समझ गए बच्चों कि इक्विलिब्रियम स्टेट में इनके क्या हो गए, मोल्स हो गए। अब हम यहां आ जाते हैं कि एक्टिव मास क्या होंगे इनके, ठीक है। तो एक्टिव मास में क्या करोगे आप, फोर अपॉन यहां कर दोगे टेन, यहां one by two into ten और यहां वन बाई टू इंटू कितना कर दोगे टेन।
समझ गए ना? इस तरह से आपको इनके एक्स एक्स मोल थे, एक्स की वैल्यू आपने निकाल ली और इस तरह से आपने इनकी, बस अब आप एक्टिव मास पता है तो अब आप फॉर्मूला लगाओगे K C equal to H two का मास, एक्टिव मास, आई टू का एक्टिव मास अपॉन क्या कर दोगे बच्चों, ये है, तो ये हो जाएगा one by two into ten into one by two into ten upon में क्या हो जाएगा आपके पास फोर बाई टेन का स्क्वायर। बस टेन टेन हट जाएगा तो वन बाई टू आपके पास जो बचा, ठीक है, तो ये हो जाएगा one by two into one by two और इन टू यहाँ हो जाएगा आपके पास सिक्सटीन, टेन टेन तो सब हट गए और इसको सॉल्व कर लो, जो रिजल्ट आएगा वो केसी हो गया। अगर आपको केपी निकालना होता तो उसमें फिर आपको एक टोटल प्रेशर भी बताया जाएगा, ठीक है। ठीक इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन हम ऐसा लिखा है कि N two plus three H two equilibrium two N H three, ठीक है। आपको लिखा है कि यहाँ पर आपको मोल दे दिए गए हैं कि इस तरह से मैं ये लिख दूं कि यहाँ पर ये टू मोल दिए गए हैं और ये है थ्री मोल। फिर यहाँ लिखा है कि एट इक्विलिब्रियम स्टेट, ठीक है, fifty percent H two reacted, calculate K C, ठीक है। एंड uh, आपको ये लिखा है कि total pressure at equilibrium state, ठीक है, वो दे रखा है मान लो फाइव एटीएम। तो हमें कैलकुलेट करना है केपी और केसी। क्या कैलकुलेट करना है? केपी एंड केसी। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहां पर टू माइनस एक्स लिखा, यहां थ्री माइनस क्या लिखा आपने, थ्री एक्स, और यहां क्या लिख दोगे आप, टू एक्स। यहां तक बात क्लियर है। एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लें। तो आपको दे रखा है किसके रिस्पेक्ट में, हाइड्रोजन की। मैंने कहा जिसके रिस्पेक्ट में दे रखा है उसके रिस्पेक्ट से आप निकालेंगे। तो यहां पर लिखेंगे alpha percent upon hundred equal to three x upon में क्या कर दोगे बच्चों, एक्स। ये दे रखा है आपके पास फिफ्टी परसेंट, ये हो गया हंड्रेड, थ्री एक्स अपॉन में क्या बच्चों, थ्री। तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया, वन बाई टू। यहां बात समझ में आ गई कि x की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू। तो अब आप x पता है तो अब यहां पर आप दोबारा ले लें कि ये है एन टू, ठीक है, यहां पर क्या हो गया, ये है N two plus three H two equilibrium two N H three. तो यहां पे मैंने लिखा था कितना मोल था इसका, टू, उसका कितना है थ्री। तो आप यहां लिखेंगे two minus one by two, यहां कितना हो जाएगा three minus three into one by two, और यहां हो जाएगा two into one by two. तो यहां तो बचेगा आपका कितना, थ्री बाई टू। समझ गए ना कि कितना बचेगा आपके पास, थ्री बाई टू।
मतलब 1.15। और यहाँ पर देखो आप, ये हो जाएगा आपका three minus three by two means हो जाएगा यहाँ पर वन बाई, यहाँ भी, भी क्या बचेगा आपके पास थ्री बाई टू, यहाँ क्या बचेगा बच्चों थ्री बाई टू, ठीक है। यहाँ तीन मोल थे उसमें से डेढ़ मोल हट गए, यहाँ दो मोल थे इसमें से आधा मोल, और यहाँ कितना हो गया आपके पास वन मोल। समझ गए ना कि इस तरह से दो मोल में से आधा मोल नाइट्रोजन हट गया तो उसका बचा डेढ़ मोल, थ्री बाई टू, तीन मोल से डेढ़ मोल नाइट्रोजन हट गए तो उसके बचे डेढ़ मोल, और ये है बस। अब आप एक्टिव मास निकालोगे, यहाँ पर वॉल्यूम और लिख दूं मैं कि इन, ठीक है, टेन लीटर फ्लास्क, यहाँ क्या लिया गया है टेन लीटर फ्लास्क। ये जो कंटेनर है आपका उसमें जो वॉल्यूम दिया गया है ये क्वेश्चन में दे रखा होगा आपको, समझ गए बच्चों, यहाँ पर लिखा होगा इन टेन लीटर फ्लास्क में कि यहाँ पर आपको एक टेन लीटर के फ्लास्क में, तो अब आप इसके एक्टिव मास में चेंज करोगे तो एक्टिव मास कितना हो जाएगा three by two upon ten, three by two upon ten, one by ten. फिर आप के सी निकालोगे तो आप लिखोगे यहाँ पर क्या कि एन एच थ्री का एक्टिव मास अपॉन में किसका एक्टिव मास हो जाएगा एन टू का एक्टिव मास, और यहाँ पर एच टू क्यूब, तो ये इसका हो जाएगा अमोनिया का वन बाई टेन का स्क्वायर, यहाँ पर इसका हो जाएगा three by two upon ten का टेन, और ये हो जाएगा three by two upon ten का क्यूब। इसको सॉल्व कर लो तो आपका क्या निकलाएगा के सी। अब आता है केपी कैसे निकालोगे, तो केपी इक्वल टू क्या करना है आपको एन, एन एच थ्री के इक्विलिब्रियम में मोल अपॉन, ठीक है, एन टू के इक्विलिब्रियम में मोल, एच टू के इक्विलिब्रियम में mole into P total upon summation N, और इसका पावर ये हो जाएगा एन जी, ठीक है। एन जी तो ध्यान रखें डेल्टा एन जी कि डेल्टा एन जी तो आ जाएगा माइनस टू, समेशन एन जब निकालोगे तो N N two plus N H two plus N ammonia, ठीक है। तो ये है three by two plus three by two plus one, तो ये हो जाएंगे कुल मिला के डेढ़ और डेढ़ तीन और एक चार, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब आप रख दो तो के पी ये दे रखा है आपका कितना वन का स्क्वायर अपॉन में यहाँ है थ्री बाई टू का स्क्वायर, थ्री बाई टू का स्क्वायर इंटू पी टोटल आपको दे रखा है क्वेश्चन में कि टोटल प्रेशर जो है कितना है, यहाँ पर देखो क्वेश्चन में मैंने लिख रखा है फाइव ए टी एम, कितना है फाइव ए टी एम, तो यहाँ पर फाइव रख दो आप, तो यहाँ पे आपने रखा फाइव, ठीक है, अपॉन में फोर और इसका पावर माइनस टू, इसको सॉल्व कर लो, यही इसका क्या हो जाएगा बच्चों आंसर होगा। तो इस तरह से केपी और केसी किसी भी प्रकार का कुछ भी इक्विलिब्रियम दे दे, कुछ भी बता दे, ठीक है, अब आपको इस तरह से सॉल्व करना है। जैसे एक और क्वेश्चन लिखा है कि PCl5 equilibrium PCl3 plus क्या ये लिखा है Cl2 ठीक है, अब मैंने कहा कि ये 5 मोल है और ये जीरो है जीरो है। अब ये लिखा है कि at equilibrium state two moles of Cl2 obtain ठीक है, तो केसी कैलकुलेट करना है और वॉल्यूम दे रखा है आपको वन लीटर। ओके, तो आपको करना क्या है, आपने लिखा PCl5 equilibrium PCl3 और प्लस क्या Cl2, यहां लिखा 5 माइनस एक्स, तो ये x और ये x, तो x की वैल्यू उन्होंने दो दे दी, तो आप यहां रखेंगे तो हो जाएगा 5 माइनस टू, यहाँ हो जाएगा 2, यहाँ हो गया 2, तो ये हो गया 3, ये हो गया 2, ये हो गया 2। अब आपको PCl5 का एक्टिव मास ले लेना है, तो ये हो जाएगा three by one, C L two का एक्टिव मास लेना है तो टू बाई वन, और PCl3 का एक्टिव मास लेना है तो हो जाएगा टू बाई वन। फिर आपको Kc calculate करना है तो आप लिखेंगे PCl3 Cl2 upon में PCl5, तो ये हो जाएगा two by one, two by one upon में क्या हो जाएगा बच्चों थ्री बाई वन। इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ गया। इजी है बिल्कुल। केपी केसी की वैल्यू कैलकुलेट करना, अगर आपको अल्फा या एक्स पता है तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये रिलेशन था जहां केवल आपको एक ही स्पीसीज का क्या दे रखा था, मतलब सॉरी रिएक्टेंट के केवल आपको अमाउंट दे रखी थी। अब मान लो ऐसा दे रखा हो कि गिवन जो है, given amount of reactant and product, अब आपको मान लो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों की दे दी गई हो, तो आपको क्या करना है कि यहां पर जैसे N1A था प्लस N2B था, इक्विलिब्रियम N3C था, N4D था। सपोज ये A दे रखा था, ये B है, ये C है और ये है D, तो यहां पर आप N1X ऐसा लिखोगे, B minus N2X लिखोगे, तो यहां C plus क्या हो जाएगा N3X, ठीक है। और यहां पर जो होगा जितने मोल इनिशियल थे वो तो रहेंगे ही रहेंगे, और यहां हो जाएगा D plus N4X, समझ गए ना। बस फिर वही है, एक्टिव मास में चेंज करना है तो A upon N one X upon V, V minus N two X upon V, C plus N three X upon क्या हो जाएगा वी, और D plus N four X upon V. इससे एक्टिव मास निकाल लो। अब आपको क्या दे रखा है, एक्स किसके रिस्पेक्ट में दे रखा है, सपोज आपको लिखा है टू एन एच थ्री, ठीक है, ये बन रहा है N two plus three H two, ये दे दिया इसने कि टेन मोल, ठीक है, और एट ये है टेन लीटर फ्लास्क।
ये लिखा है कि ए और इसके दे रखे हैं टू मोल और इसके दे रखे हैं टू मोल्स, ठीक है। ये हैं इनिशियल, क्या दे रखे हैं आपको, इनिशियल मोल, ये है, ये क्या दे रखे हैं, initial mole at equilibrium state. Okay, three moles of N2 obtained. तो कह रहा है कि कैलकुलेट केसी। तो आपको करना क्या है कि आप इस इक्वेशन में फिर लगाएँगे, तो टू एन एच थ्री आपने ऐसा लिखा, ये हो जाएगा N two plus three H two, आपने लिखा टेन माइनस टू एक्स, ठीक है, ये हो गया एक्स। अब यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ पर आपके पास पहले से मोल जो थे आप ऐसा लिख दोगे यहाँ पर टू प्लस एक्स, और यहाँ हो जाएगा आपके पास थ्री प्लस थ्री एक्स, यही लिखेंगे ना। अब वो ये कह रहा है कि two plus x is equal to आपको दिया गया है टू, कितना दिया गया है टू प्लस टू, दो मिनट में इसको थोड़ा बदल दूँ बच्चों, यहाँ पर गड़बड़ हो जाएगी नहीं तो। यहाँ पर है ये, मैं इसका वन मोल ले लूँ, क्या है ये वन मोल, तो यहाँ पर आपने ऐसा लिख दिया, ठीक है, कि ये हो गया वन। तो यहाँ पर आपको दे रखा है क्वेश्चन में कि वन, टू, सॉरी, यहाँ पर हो गया आपके पास कि ये है आपके पास one plus x is equal to कितना है बच्चों टू, ठीक है। तो x is equal to कितना हो जाएगा, तो आप लिखेंगे two minus one means x कितना आ गया वन। बस अब आप x की वैल्यू इस पूरे इक्वेशन में पुटअप कर दो और अब आप फिर सॉल्व कर लो कि आपके पास कितना हो गया। तो जब आप एन एच थ्री की बात करेंगे कि एन एच थ्री का एक्टिव मास कितना हो जाएगा, तो आप लिखेंगे ten minus two x, two x का मतलब, ठीक है, तो टू एक्स का मतलब ये हो जाएगा आपके पास टू, तो यहाँ पर आप रख देंगे टू अपॉन में वॉल्यूम टेन था, ये हो जाएगा वन प्लस एक्स की वैल्यू आपके पास थी वन, ठीक है, तो यहाँ हो गया टू। ये किसका हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर आप किसका लेंगे, अगर यहाँ पर मैं ऐसे लिख दूँ कि एन टू कितना हो जाएगा तो हो जाएगा टू बाई टेन, और एच टू कितना होगा तो आप लिखेंगे ये हो जाएगा थ्री और प्लस टू, और ये एक्स की वैल्यू वन तो हो जाएगा थ्री प्लस सिक्स बाई कितना हो जाएगा टेन। फिर इसके बाद आप कैलकुलेट कर लो के पी के सी, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं है। के सी निकालना है तो आपने लिखा यहाँ पर, ठीक है, एन टू और एच टू का क्यूब अपॉन में एन एच थ्री का ये हो जाएगा, यहाँ पर आ गया सिक्स बाई टेन का ठीक है, क्यूब, और यहाँ हो जाएगा टू बाई टेन, मतलब ये नाइट्रोजन का, और अपॉन में कितना हो गया बच्चों, एट बाई टेन का स्क्वायर। सॉल्व कर लिया। तो इस तरह के इक्वेशंस क्वेश्चंस आपको दे रखे होंगे, केपी निकालना, केसी निकालना, ओके, तो बन जाएगा ना अब आपसे कि मैं समझता हूं अब आपसे कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे यही लिखा है N H four H S, ठीक है, सॉलिड है, ये है हमारे पास N H three plus H two S gas. ये कह रहा है कि at equilibrium state total pressure of mixture is 2 ATM, तो केपी क्या होगा बच्चों? तो आप क्या करोगे, ये लिखा आपने NH4HS, क्या है ये सॉलिड इक्विलिब्रियम, ये हो गया NH3 gas और प्लस क्या है H2S gas. तो ये वन मोल है तो ये वन मोल, हम ऐसा मान सकते हैं ना। तो P अमोनिया क्या हो जाएगा बच्चों, one by two, total mole two हो गए और टोटल प्रेशर आपको टू एटीएम है। मतलब यहां पर जब आप पार्शियल प्रेशर निकालते हैं तो क्या करते हैं कि एक का मोल ये निकालेंगे ना कि mole fraction of N H three into P total. तो मोल फ्रैक्शन हमें मोल्स नहीं बताएगा तो हम ये माने कि ये वन मोल है तो ये क्या है आपके पास, ठीक है, वन मोल, तो टोटल इसका हो गया one by two mole fraction और टोटल प्रेशर ये था, ये हो गया वन। ऐसे सी ओ टू का निकालेंगे X C O two plus P total, तो ये भी हो जाएगा one by two into two equal to one, तो के पी इक्वल टू क्या हो जाएगा वन इंटू वन मीन्स वन, ये सॉल्यूशन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप जब प्रेशर के पी लिखा लोगे तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा पी अमोनिया और यहां पर क्या हो जाएगा सी ओ टू, तो ये हो जाएगा one into one means one. ठीक इसी तरह से लिखा है N H two C double O N H four, ठीक है, सॉलिड इक्विलिब्रियम दे रखा है two N H three plus C O two. इसने दे दिया कि पार्शियल, ठीक है, pressure of C O two is two A T M, तो के पी क्या होगा? तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे लिखेंगे, ठीक है, कि यहां पर आप ये टू है बच्चों, ठीक है, तो यहाँ टू हो गया, तो ये हो गया C double O N H four solid, तो ये equilibrium two N H three plus क्या है सी ओ टू, ये है। तो अगर इसका प्रेशर पी है, आप ऐसे समझें, ठीक है, कि यहां पर सी ओ टू था, ये ये है, अगर इसका प्रेशर पी है तो इसका पार्शियल प्रेशर टू पी होगा। अब आपको पी दे रखा है टू, तो आप पी सी ओ टू तो लिखेंगे टू, तो पी एन एच थ्री कितना हो जाएगा बच्चों फोर। फिर आप के पी निकालोगे तो के पी इक्वल टू क्या होगा, पी एन एच थ्री का स्क्वायर और पी सी ओ टू, ठीक है। तो आपको अमोनिया का पार्शियल प्रेशर पता है, तो ये हो जाएगा कितना, तो पी अमोनिया का कितना आ गया, ये हो गया, तो पी अमोनिया मतलब टोटल प्रेशर टू पी जो है, टू पी के इक्वल था, मतलब ये कितने का इक्वल है? टू पी, तो मैंने सीधा रख दिया, तो यहाँ क्या हो जाएगा? फोर और इसका स्क्वायर, और ये कितना हो गया? टू, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास? सिक्सटीन और थर्टी टू, तो ये आ जाएगा आपके पास थर्टी टू। यूनिट वही प्रेशर की यूनिट में जो पावर लग रही है उसके बेस पे सॉल्व कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से आपके पास थर्टी टू अगर एटीएम है तो इसकी पावर ये लग जाएगी, या वही रख सकते हैं आप, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ना, टू पी का स्क्वायर और ये है पी, तो टू इंटू टू का स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा टू, तो भी वही आएगा आंसर। ओके, तो यहाँ तक आप अच्छी तरह से समझ गए। तो अब आप केपी और केसी के क्वेश्चंस लगाओ, मैं समझता हूँ अब कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। केपी और केसी कहाँ पर, ये और मैं पहले बता चुका हूँ ऑलरेडी कि सॉलिड हो या प्योर लिक्विड हो या एक्सेस में लिक्विड हो तो उनको कंसीडर नहीं करना, केवल एक्वस स्पीसीज लेनी है, गैसियस स्पीसीज लेनी है, या कोई भी लिक्विड अगर रिएक्टेंट की तरह वर्क कर रहा है तो ही लेना है, वरना लिक्विड को हर जगह नहीं लेना। ओके, तो इस तरह से केपी और केसी की CALCULATION मैंने आपको अच्छी तरह से बता दी। अब आप एक बार अच्छी तरह से देख लो इसको, रिलेशंस को, और फिर आप सॉल्व करना सीखोगे तो मैं समझता हूँ अब कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों बाय, और एंजॉय, एंजॉय करो।